Here we guys we are going to learn something new on this channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको Full Stack Web Development का roadmap देने वाला हूँ। एंड मैं ये गारंटीड बोल सकता हूँ कि आपको पूरे यूट्यूब में ऐसा roadmap देखने को नहीं मिलने वाला है। अगर आप भी वेब डेवलपर बनना चाहते हो, Full Stack Web Developer के लिए क्या-क्या चीज़ें आपको ज़रूरी पड़ने वाली है वो आज की इस वीडियो में कवर करूंगा। तो कीप इन माइंड that आप लोग इस वीडियो को टिल the end watch करिएगा, क्योंकि आज जो कंटेंट मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूँ, शायद ही आपको ये वीडियो के अंदर आपको कहीं यूट्यूब पे ये सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। और इसकी पूरी डॉक्यूमेंट मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जहां से कि आप सभी को कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप वहां से एक्सेस करके वापस से उसको लर्न एंड रिकैप कर सको। सो फ्रेंड्स, अगर आप सभी भी Full Stack Web Developer के लिए काम करना चाहते हो या फिर वेब डेवलपमेंट में जाना चाहते हो तो पूरा का पूरा ये आपको सेवेंथ मंथ का गाइड मिलने वाला है, जिसके अंदर आप सभी को सारे कंपोनेंट मैं एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें कि basics of HTML, then उसके बाद कैसे आपको फ्रेमवर्क को चूज़ करना है, वर्जन कंट्रोल में आपको क्या-क्या वर्जन्स कंट्रोल आपको रखने हैं जिससे आपको ज़्यादा हेल्प मिल सके आपके कोडिंग कंफर्ट के लिए। उसके बाद आपको कौन से लैंग्वेज Backend के लिए सिलेक्ट करनी है, आपको डेटाबेस से कैसे इंटरेक्ट करना है और सी आई सी आई डीज जो कि हम एंड में बात कर रहे होंगे। तो फिलहाल मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ। उससे पहले दोस्तों, आप लोगों को अगर आगे ऐसी फ्यूचर में और भी वीडियो चाहिए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप मुझे लिंक्डइन पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप डाउन कर दूंगा। सबसे पहले फ्रेंड्स, आप सभी के लिए जो कोर्स के अंदर बात करूंगा, मतलब आपको कैसे सीखना है roadmap के लिए, सबसे पहले आपको basics of HTML, CSS and JavaScript, जो कि पूरा वन मंथ के अंदर आप कवर कर सकते हो। HTML में आप सभी को फॉर्म एंड वैलिडेशन, साथ में कुछ HTML के टैग्स को आपको याद रखना होगा, यानी समझ लेना है। Then उसके बाद आप सीधे सीधे CSS पे आ सकते हो, जिसमें layout, float position, display, flex box, box model कैसे आपको CSS में एक्सप्लेन होता है, क्या क्या बॉक्स मॉडल के अंदर पैडिंग, मार्जिन, सारी चीज़ें और रिस्पॉन्सिव डिजाइन आपको कैसे क्रिएट करनी है। उसके frameworks के भी बारे में बात करेंगे। अभी आपको बेसिक चीज़ें जो नॉलेज होनी चाहिए वो CSS, HTML और JavaScript में। तो JavaScript के लिए आप सिंटैक्स का और बेसिक कंस्ट्रक्टर आप देख सकते हो, फिर डीओम मैनिपुलेशन और फेचिंग APIs कैसे फेच करना है, उसको बेसिक्स जाने रहो, आगे हम पूरा डिस्कस करेंगे इस रोड मैप के अंदर। आगे आते हैं तो अब आपके लिए फ्रेमवर्क चूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों आप CSS यूज़ कर रहे हो तो आप सभी के लिए बूटस्ट्रैप हो गया, टेलविंड हो गया और भी अनदर आपको CSS के फ्रेमवर्क्स मिलेंगे। बूटस्ट्रैप के भी फ्रेमवर्क्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। सैस सर्विसेज भी आप यूज़ कर से यूज़ कर सकते हो। अब देखो आगे आपको रिएक्ट वगैरह सब कुछ मैं बताऊंगा, अभी आगे आते हैं। देन आपको JavaScript के लिए आपको बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं जो कि रिएक्ट हो गए, एंगुलर हो गए, व्यू हो गए। अभी यहाँ पर रिएक्ट डॉट जे एस की भी बात करेंगे, बाकी एंगुलर हो गया और व्यू, जो कि तीनों आपको फ्रेमवर्क देखने को मिलता है। अब ध्यान में रखिएगा नोड जे एस फ्रेमवर्क नहीं है, मैं पहले आपको एक्सप्लेन कर दूं। नोड जे एस एक रन टाइम इन्वायरमेंट है, ठीक है, जो कि JavaScript को Backend पे रन कराता है। अभी आगे बारे में बात करेंगे सब कुछ। अब आगे आते हैं वर्जन कंट्रोल सिस्टम, जो कि आपका पूरा का पूरा 15 डेज लेगा। और वर्जन कंट्रोल सिस्टम के अंदर आप सभी गाइज गिटहब को देख रहे होंगे, क्योंकि GitHub one of the most and popular है। अब गिटहब के साथ आप सभी गिट और गिटहब दोनों चीज़ें सीख रहे होंगे। गिटहब के बाद बात करते हैं पैकेज में, तो N P M node package manager और यार्न आप सी यूज़ कर रहे होंगे। साथ में मॉड्यूल बंडल्स के अंदर वेब पैक, रोलअप और पार्सल का आप यूज़ करेंगे। देन आगे आते हैं तो इफ़ यू देन आपको रिएक्ट जे एस अगर आप सीख रहे हो तो उसके बाद आप कैसे यूज़ करोगे नेक्स्ट जे एस और सारी चीज़ें, वो बाद में बात करेंगे, जिसमें कि आपका फ्रेमवर्क होने वाला है। अब फ्रंट एंड के लिए सारा का सारा ये आपको पीडीएफ का मैं प्रोवाइड करा दूंगा, जिसमें CSS भी दिख रहा होगा, JavaScript भी दिख रहा होगा, डिज़ाइन टूल्स और CSS JavaScript में आपको क्या करना है, 3 एंड 4 मंथ आपको ये पूरा लेगा, जो चीज़ मैं आपको इस स्क्रीन पे डिस्प्ले कर रहा हूँ। इसको करने के बाद आपको थोड़ा सा और भी नीचे आना है, पूरा का पूरा आपको ये चीज़ें फॉलो करते हुए चलनी होगी, जिससे आप सभी भी एक Full Stack Web Developer बन सको। अब नीचे आते हैं तो Backend के लिए सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको 1.5 से 2 मंथ लगने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है, जिसमें कि आपको मल्टीपल लैंग्वेज मिल जाएंगी, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा अभी के टाइम में आप JavaScript को यूज़ करो, because JavaScript Frontend में तो यूज़ हो ही रही है, Backend में भी आप JavaScript यूज़ कर रहे हो, जो कि node dot node dot J S एक रन टाइम इन्वायरमेंट है जो आपको प्रोवाइड करता है Backend में JavaScript के कोड्स को रन करने के लिए। आप नीचे आओगे, some knowledge and OS terminal commands होंगे, process management, threads, concurrency, basic network concept, ये आपको मैं आगे आने वाली वीडियोस में बता दूंगा। इसको आप बहुत जल्दी 2 दिन में कवर कर सकते हो। हेड टू Databases की तरफ मूव ऑन करते हैं तो रिलेशनल डेटाबेस और नॉन रिलेशनल डेटाबेस आपको पता है दो प्रकार के हैं।
तो यहाँ पर आपको रिलेशनल डेटाबेसेस में माई एस क्यू एल मिल जाता है, Oracle one of the famous आपको मिल जाता है, और नॉन रिलेशनल में मोंगो डी बी मिलता है और गूगल का फायरबेस आप यूज़ कर सकते हो, जो कि बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। मोंगो डी बी या फिर फायरबेस यहाँ पर सीख लो, यहाँ पर माई एस क्यू एल, ओरेकल या फिर पोस्टग्रे एस क्यू एल भी आप सीख सकते हो। उसके बाद नीचे आते हो तो डेवऑप्स के लिए आपको टू मंथ लेने हैं। उसके बाद सी आई सी I D में आप गिटलैब जो कि यूज़ कर सकते हो, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। क्लाउड में आप A W S, Google, Microsoft Azure कोई भी आप कर सकते हो, ठीक है, कोई भी क्लाउड आप टेक्नोलॉजी प्रेफर करो। और फिर हाउ टू सेटअप कैसे आपको करना है, फायरवॉल, सर्वर्स, लोड बैलेंसर, वो आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगे। अब फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर लिया है एक Backend के लिए बर्गर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल रही होगी, जिसमें कि आपको कंटेनराइजेशंस और C I C I D, architecture patterns, A P Is, then coachings और देन आपको टेस्टिंग दिख रहा होगा, डेटाबेस में आपने क्या लिया है, फ्रेमवर्क में आपने क्या यूज़ किया है और आपने कौन-कौन से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सिलेक्ट किया है, वो सारी चीज़ें आपको दिख रही होंगी। इसकी फुल पीडीएफ मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा और साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि पूरा का पूरा Full Stack Developer पे वीडियो भी आपको चैनल पे बहुत जल्द आने वाली है। साथ में मैं आपके लिए फ्लटर के कंटेंट भी लेकर के आने वाला हूँ, जिससे आपको फ्लटर के बारे में भी नॉलेज हो और फ्लटर क्रॉस प्लेटफॉर्म को कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको आगे आने वाली वीडियोज़ में बताने वाला हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। टिल आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोज़ को शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में आपके लिए नए नए कंटेंट्स के साथ।